हेलो फ्रेंड्स, तो ये हमारा पांचवा वीडियो है और आपका चौथा चैप्टर का वीडियो है, क्योंकि पहला वीडियो बेसिक का था। तो फटाफट से अब मैंने बहुत सारी फाइलों को कम कर दिया स्क्रीन से, क्योंकि एक ही चीज़ को बार बार नहीं बताएंगे आपको। जैसा कि आपको मालूम है चौथे चैप्टर में अब हमें क्या क्या ध्यान देना है। अभी तक आप क्या कर चुके थे, चैप्टर नंबर वन में बेसिक किया था जहाँ पे डेफिनेशन के साथ में था। चैप्टर टू आपको इनकॉर्पोरेशन की बात कर रहा था। इनकॉर्पोरेशन मतलब उसका बनना, क्योंकि किसी भी संस्था को बनना है। हमने टप्पू का क्या जेठालाल वाली जो तारक मेहता की जो सोसाइटी थी, गोकुलधाम सोसाइटी, उसका एग्जाम्पल लिया था, ठीक है। हाउसिंग सोसाइटी का एग्जाम्पल लेकर हम लोग समझ रहे थे। तो हमने उस चैप्टर में समझा था कैसे रजिस्ट्रार के पास पावर है, सरकार कह रही है कोऑपरेटिव का प्रमोशन करो, सेक्शन तीन में, चार में रजिस्ट्रार, पाँच में, इस तरह से याद हो जाती हैं चीज़ें, बहुत आसान है, ठीक है। पाँच नंबर में आप एप्लीकेशन, छः नंबर में रजिस्ट्रेशन, सात नंबर में आप कहते हो कि भैया संस्था बन गई तुम्हारी, आठ नंबर में नियम कायदे बनाते हो। इस तरह से आपको याद करना है। अब देखिए मैं बार बार रिपीट नहीं करूंगा, वीडियोस लंबे हो जाएंगे, आप बोर भी होना हो सकते हैं। तो इस तरह से आपने चैप्टर नंबर दो करा, जहाँ पे फिर नियम कायदों को, नाम को चेंज करने की बात हुई। फिर रजिस्ट्रार भी अपनी थोड़ी सी कह रहे थे कि भैया सिर्फ तुम्हारे कहने पे थोड़े ना होगा, हमारे कहने पे भी होगा, ठीक है। तो फिर अगर ट्रांसफ़र करना है एसेट्स को, लाइबिलिटीज़ को, अमेलगमेशन करना है, तो वो सारी चीज़ें हम क्लास में भी पढ़ चुके हैं अपने कोर्स के दौरान डीप में। और आपको ये ध्यान रहना चाहिए कि लॉ को और रूल्स को साथ साथ पढ़ना है, तभी समझ में आएंगे। अलग अलग पढ़ोगे आपको लगेगा हो सकता है कि ये समझ लिया, पर पेपर में जब क्वेश्चन करोगे तो कहते हैं ना मिक्सअप वाली बात है। मैंने आपको आपके लिए टेस्ट सीरीज आपको बता ही रखा है, प्रैक्टिस करिए, कहीं से भी पढ़ें आप, प्रैक्टिस करके जरूर जाइएगा। हमारे एमसीक्यू से आपको पता चल जाएगा आप कितने पानी में हैं। और इसको जितना जल्दी करेंगे, क्योंकि जितना जल्दी पता चल जाएगा आप कितने पानी में, एग्जाम के टाइम पे पता चला पानी में है तो शायद डूबने का खतरा ही है, क्योंकि उसके बाद तो आप मनोबल गिर जाएगा। क्योंकि मुझे मालूम है ना कि किस तरह से लोग तैयारी कर रहे हैं और किस तरह से वो हमारे एमसीक्यूज देंगे, उनको रियलिटी चेक हो जाएगा। तो जितना जल्दी हो सकता है आप उसको रियलिटी चेक को करिए, ठीक है। बाकी तो मर्जी आपकी है भैया, क्योंकि दो ढाई सौ रुपये में, तीन सौ रुपये में जितने की भी टेस्ट सीरीज आपको मिलेगी उसमें हमारे कोई बहुत ज़्यादा अंतर नहीं पड़ने वाला, पर आपकी लाइफ पे पड़ने वाला है, ठीक है। चलिए, क्योंकि उससे आपको पिक्चर क्लियर हो जाएगी, आप भ्रम की स्थिति से बाहर आ जाएंगे। चलिए, तो बुक्स आपके पास ऑलरेडी हैं, नोट्स का काम मैंने कर दिया, समरी बुक है, तो मैंने वो लो वाली फाइल भी हटा दी, अब आपके सामने स्क्रीन पे नहीं लाऊंगा, क्योंकि बार बार ये बताना कि लो में अंतर ये इतना टिपिकल होता है, मैंने ईजी कर दिया, तो वो बातें भी अब मैं ऑलरेडी दो तीन वीडियो में बता चुका हूँ, ठीक है। अब आते हैं लास्ट चैप्टर में हमने मेंबर्स के ऊपर बात करी, मेंबर सदस्य कौन बनेगा, किसकी सदस्यता रद्द होगी, नॉमिनल और एसोसिएट मेंबर कौन होता है, उसके अधिकार क्या होते हैं, मत का कैसे यूज करेगा, एक एक व्यक्ति एक मत वाला कॉन्सेप्ट आपको याद रखना है, ध्यान रखें, ठीक है। और मत की मत का प्रयोग किस तरह से होगा, ये सेक्शन वाइज है, ये सेक्शन नंबर लिखे हुए हैं, याद करके चलना, ये बहुत जरूरी है। अच्छा, ये क्वेश्चन आता है सर रूल के नंबर भी याद करने हैं, कर सकते हो तो कर लो, मनाही कुछ भी नहीं करता मैं आजकल। क्यों? स्टूडेंट कहता है नहीं सर हम तो करेंगे, तो कर लो। पहली बात रूल्स के नंबर्स को इतनी ज़्यादा तवज्जो नहीं दी जाती है, हाँ कुछ को छोड़कर जो इंपॉर्टेंट होते हैं।
अच्छा, जितने भी चैप्टर अभी तक हमने किए हैं ये सारे चैप्टर सुपर इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। इनमें से क्वेश्चंस तो आने ही आने हैं, इसमें कोई डाउट नहीं। अच्छा, फिर उसकी मृत्यु हो जाती है या वो एक्स मेंबर बन जाता है, तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पढ़ते हैं। सेक्शन नंबर तेईस तक आप यहाँ पे पढ़ के चल रहे हैं। सेक्शन नंबर चौबीस आपका चैप्टर नंबर फोर मैनेजमेंट की बात करता है। अब मैनेजमेंट में देखिए क्या होता है। जैसे मैंने आपको बताया था पिछले एग्जाम्पल में, आप जेठालाल वाली सोसाइटी, गोकुल धाम सोसाइटी में वहाँ तीन मेंबर आपको अक्सर दिखेंगे एक साइड, जहाँ पे आप ये समझ लीजिए कि आ, क्या नाम था उसका, भिड़े जो सेक्रेटरी होता है, उसके अलावा पोपटलाल और उसके अलावा अय्यर, इन तीनों को मैनेजमेंट बनाया होता है, मतलब मैनेजमेंट ऑफ सोसाइटी बनाया होता है। और बाकी दूसरी तरफ बैठे होते हैं जो कि सिर्फ सदस्य होते हैं। ये कहानी मैं पिछले वीडियो में आपको समझा चुका हूँ। अब इनके रोल्स की बात हो रही है। अब जो ये मैनेजमेंट होती है, जो कमेटी बनती है, ध्यान रखना, उस सोसाइटी में जो मैनेजमेंट कमेटी की बात हो रही है, मैनेजमेंट कमेटी की, ठीक है, जो मैनेजमेंट कमेटी बनेगी, ध्यान से सुनिएगा, वो उसके पास सबसे ज्यादा अधिकार होते हैं। मेंबर क्या करते हैं, अपने अधिकार उनको दे देते हैं, ठीक है। मेंबर के पास वोटिंग का अधिकार है, पर सोसाइटी से संबंधित डिसीजन लेने वो किसको दे देते हैं, मैनेजमेंट को दे देते हैं, और उसमें भी चेयरमैन वगैरह वगैरह ये चीजें आती हैं, ठीक है। अच्छा, सेक्शन नंबर चौबीस कहता है फाइनल अथॉरिटी दे रहे हैं, ठीक है। सेक्शन नंबर पच्चीस कहता है एनुअल जनरल मीटिंग, साल में एक मीटिंग होगी होगी। सेक्शन नंबर छब्बीस कह रहे हैं स्पेशल मीटिंग्स भी होंगी। आप सोसाइटी में वहां मीटिंगें देखते होंगे, कोई भी त्योहार आ रहा है मीटिंग हो रही है, हालांकि वो मौज मस्ती के लिए हो रही है, पर एनुअल मीटिंग साल में एक बार होगी, जिसके अंदर वहां के खाते रखे जाएंगे, हिसाब किताब रखा जाएगा, और स्पेशल मीटिंग विशेष मुद्दों के लिए हो सकती है, ठीक है। विशेष मुद्दे, कोई मैनेजमेंट की डेथ हो गई, कोई एक्शन हो गया, लीगल एक्शन हो गया, इस तरह के जो एकदम से मुद्दे आ गए, उसके लिए मीटिंगें बुलाई जा सकती हैं। कब बुलाई जा सकती हैं, कितने मेंबर्स के मत से बुलाई जाती हैं। आपने कई बार सुना होगा कि भैया मीटिंग ऐसे कैसे बुला सकते हो, आपने उस सीरियल में भी देखा होगा, ऐसे कैसे, हम हमें तो बताया ही नहीं, मीटिंग का एजेंडा तो तुमने बताया नहीं भिड़े। मैं आपको उस, उस सीरियल से इसलिए लिंक कर रहा हूं ताकि आपको समझ में आए। हो सकता है कुछ लोग ऐसे भी हों जिन्होंने नहीं देखा हो तो अलग बात है, पर मैक्सिमम लोगों ने मान के चलता हूं और देखा होगा। अक्सर आपने पोपटलाल को सुना होगा कि भैया तूने ऐसे मीटिंग कैसे बुला ली, हम तो इसको अलाउ नहीं करते। तो वो मैनेजमेंट ऐसा काम कर सकता है, मेंबर्स ऐसे बात कर सकते हैं कि भैया तुमने तो हमें बताया नहीं। जब आप ये सारी बातें आप कहाँ पढ़ेंगे, ये सेक्शन नंबर चौबीस है, ये इंग्लिश में है। सेक्शन नंबर चौबीस देखिए, आप हिंदी में भी देखेंगे तो यहाँ पे आपको ये लिखा हुआ है कि भैया अंतिम प्राधिकार मतलब इसको मिलता है, कैसे मिलेगा, ये सारे मैंने समरी में, इसकी लीगल फाइल बड़े बड़े लो की बात को तो मैंने अलग रख दिया, उसको बार बार दिखाने की जरूरत नहीं है। फिर वार्षिक मीटिंग, अब देखिए वार्षिक मीटिंग जब आप पढ़ते हैं, यहाँ पे भी आपके लिए लिखा हुआ है और नीचे रूल्स भी लिखे हुए हैं इसके साथ में, इसके साथ में आपको रूल्स भी आगे पढ़ने को मिलते हैं, ठीक है। तो जब मैं इसको करवा रहा था इस वाले चैप्टर को, तो सबसे ज़्यादा मेरा यहाँ पे दिमाग खराब हुआ था, क्योंकि कई बातें ऐसी थी जो लो में भी नहीं लिखी हुई थी। फिर अपना दिमाग लगाया, दो तीन दिन लगे मुझे इसको सोल्व करने में पजल को। और आप लोग कैसे करते हैं, इसको जीके की तरह पढ़ के निकल जाते हैं। <laughs> तो सोचिए जो जो लोग लो पढ़ रहे हैं पिछले दस बारह सालों से, यहाँ वो प्रॉब्लम्स भी थी सेक्शन नंबर पच्चीस में, छब्बीस में, ठीक है। तो ये क्लास के दौरान मैंने डिस्कस भी की हुई है ये बात। चलिए आते हैं, तो यहाँ बात कर रहा हूँ मैं, यहाँ पे इन्होंने लिखा कितने महीनों के अंदर ये होनी चाहिए। जैसे इन्होंने लिखा कि अब आपका साल कब से माना जाता है, एक अप्रैल से मार्च तक। तो इन्होंने लिखा कि वित्तीय वर्ष की समाप्ति के छह महीने के भीतर, अधिकतर लॉज में यही बात लिखी होती है कि वित्तीय वर्ष जो हो गया उसके खत्म होने के छह महीने के अंदर अंदर बुलानी चाहिए, ठीक है। पर आगे जाके इन्होंने कुछ ऐसी बात भी लिख देते हैं गड़बड़ वाली, ठीक है, ये आपको क्लास में समझने को मिल जाएगी, क्योंकि वहाँ डीप में मैंने पूरा एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है, ठीक है। तो एनुअल जनरल मीटिंग, वार्षिक मीटिंग। सेक्शन चौबीस हो गया कि भैया सर्वे सर्वा कौन है, मैनेजमेंट ही है आखिरी। पांच पच्चीसवां नंबर बोलता है कि वार्षिक। अच्छा क्वेश्चन आ जाता है कि भैया सेक्शन नंबर पच्चीस किससे डील करता है, छब्बीस किससे डील करता है, तो एक्ट के सेक्शन तो आप याद कर ही लेना, ठीक है। सर इसके सब सेक्शन भी याद करने, जैसे sub section one, sub section two, sub section three, भैया याद करने से बचना, ठीक है। रूल के नंबर भी जितने याद हो जाए कर लेना, सब सेक्शनों में तो मत जाना भैया कि पच्चीस का एक, पच्चीस का दो, पच्चीस का तीन, ये तो पागलपंथी है। हो जाए तो बड़ी आप कर सकते हो तो करो भैया, मैं मना नहीं कर रहा। पेपर वाला पूछने को बहुत कम चांस है। सेक्शन नंबर पूछ सकता है, रूल नंबर, सेक्शन नंबर पूछने के हाई चांसेस हैं, रूल नंबर पूछने के बहुत उसके आधे चांसेस हैं, और ये सब सेक्शन पूछने के तो पांच परसेंट चांस भी नहीं होते भाई, ठीक है। हाँ कोई पेपर बनाने वाला आड़ू लट्ठा है तो मैं उसकी गारंटी लेता नहीं, अब तो बिल्कुल बंद कर दी है, क्योंकि भैया किस क्यों गारंटी ले, अगर आप कर सकते हो तो करो, मना नहीं है हमारी तरफ से, ठीक है। अच्छा, क्योंकि बाद में आपको सर आपने मना किया था, पेपर में पूछना लॉजिकल नहीं होता, पर पेपर बनाने वाला अगर पागल है, मतलब पागल समझ रहे हैं उसको, मतलब पेपर में ये ये चीज़ें नहीं पूछी जाती हैं, कभी नहीं पूछी जाती हैं, पर पागलपंथी की कोई सीमा होती नहीं है, तो उसका अपने कुछ नहीं कह सकते। क्योंकि लास्ट ईयर टीआरए में जब मैंने कंपनी लॉ पढ़ाया था, तो उस समय कंपनी मतलब ऑडिटर वाला, तो कुछ बच्चे आके कहें सर ये सब सेक्शन भी पढ़ाओ आप, बाकी टीचर पढ़ा रहे हैं, पेपर में आते हैं, तो उससे पिछले पेपर जो दो हज़ार तेरह चौदह पंद्रह में हुए थे, तो एक आधा क्वेश्चन इन्होंने पूछ लिया था, तो स्टूडेंट तब से तो टीचरों ने करवा दिए। अब वो याद तो होते नहीं, अपने तो नहीं मानते थे, अब इस पेपर में नहीं आए क्योंकि लॉजिकल नहीं है ना। वो एक आधे पेपर में एक एग्जामिनर ने ऐसी बेवकूफ़ी कर दी, हमने मना किया था, बच्चे का नहीं करवाओ, हमने करवा दिए, पेपर में तो नहीं आए, तो आगे से कह दिया कि भैया तुम्हारी मर्जी है, तुम करना चाहो तो कर लो भैया, ठीक है। चलिए ज़्यादा समय नहीं लेंगे। पच्चीस छब्बीस नंबर में विशेष साधारण बैठकें, विशेष साधारण बैठकें मैंने आपको बता दी कि भैया <clears throat> अगर ऐसी गड़बड़ हो जाए तो आप बैठक बुला सकते हैं, ठीक है। अच्छा, ये परिस्थितियां होती हैं, ये वीडियो में मैंने आपको क्लास पढ़ाते समय बताई होंगे कुछ भी, है ना, कि इस तरह से होता है। तो ये एक महीने के अंदर अंदर बुलानी चाहिए जब भी कुछ ऐसा हो जाए, ठीक है। अच्छा, समितियों की नियुक्ति, अब ये जो समितियां हैं इसकी नियुक्ति के बारे में बात बता रही है, और ये समितियों वाला जो टॉपिक है ना ये थोड़ा सा समझने वाला है इसको, जब क्योंकि ये वीडियो में आप समझ सकते हैं, अभी तो ये रिवीजन और आपको सिर्फ शॉर्ट में बताने वाला है, इतना डिटेल में कैसे जाएं, ठीक है। तो कई तरह की ना कमेटियां बनाई जाती हैं अलग अलग काम के लिए, जैसे टप्पू सेना की अलग कमेटी बना दी थी, आपने देखा होगा, वो खेल खूल वही करेगा, उन्हीं लोगों का काम था, है ना। तो उस तरह से क्या है, अलग अलग कमेटियां भी बनाई जा सकती हैं। ये कमेटी वाला टॉपिक समझने वाला इंटरेस्टिंग है, इसमें भी अलग अलग जगह जाके अलग अलग कमेटी का विवरण आ जाता है, ठीक है। तो ये समझने वाली चीज़ है। तो ये सेक्शन आपको इस तरह से याद करने हैं। वापस आते हैं अपने इंडेक्स की तरफ, क्योंकि हमारा मेन तो यहीं पे रहना है। अच्छा, कमेटी सर्वे सर्वा, फिर एनुअल जनरल मीटिंग, फिर स्पेशल, फिर कमेटियां बना रहे हैं आप, ठीक है, बन गई कमेटी। अब सीईओ, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, अब देखिए जो मैंने कहा कि वो तीन लोग थे, उन तीन लोगों में भी अब सीईओ बनाया जाएगा, ठीक है। उसको कैसे बनाना है और उसको कैसे हटाना है, उसकी बात सेक्शन कहाँ की हुई है, सत्ताईस ए में। अब देखिए सेक्शन सत्ताईस के बाद सत्ताईस ए आ गया, क्योंकि कमेटी बनी, अब ये सेक्शन सत्ताईस था उससे रिलेटेड बात थी, तो इसलिए अलग सेक्शन में गए, उससे जुड़े हुए सेक्शन सत्ताईस ए आ गया, उसको बढ़ा दिया, ठीक है। और इसकी रिलेटेड बात आपको रोल में भी मिलेगी, सेक्शन सत्ताईस, सत्ताईस ए, क्योंकि कमेटी बनी तो कमेटी में सीईओ भी बनाया इन्होंने जैसे, ठीक है। अच्छा, मुख्य कार्यपालक अधिकारी के बाद इन्होंने सेक्शन नंबर अट्ठाईस, अब वो कहता है कि जो समितियों की सदस्यता, जो समिति समितियां बनाई इन्होंने ये यहाँ पर, उसके जो सदस्य बनाए उन सदस्यों को भी क्या करना है, अब इन्होंने डिस्क्वालीफाई भी करना है, उसमें कौन आ, कौन एलिजिबल है कौन एलिजिबल नहीं है। अब देखते हैं वापस से, मैं कह रहा हूं ना मजा आएगा जब आप इसको पढ़ते हैं ना पूरे फ्लो में। अब ये देखिए यहाँ पे इन्होंने लिखा कि भैया जो ये शीर्ष सहकारी बैंक या केंद्रीय सहकारी बैंक के मुख्य कार्यकारी अधिकारी की नियुक्ति उस बैंक की समिति द्वारा की जाती है, कमेटी द्वारा की जाती है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे मानदंड वगैरह लिख दिए इन्होंने, ठीक है। अब वो कह रहा है कि समितियों के जो ये सदस्य हैं उसमें कौन कैसे, अगर एक से अधिक अध्यक्ष पद मिल गए उसको दो जगह लगा हुआ है तो भाई हटा दो, दो दो जगह सदस्य है तो वो हटा दो, ठीक है। ये और बहुत सारे कारण हैं, ये सारे कारणों के कारण उसको क्या कर दिया जाता है, हटाने की पाबंदी की हुई है। बहुत सारे कारण है, आप इसको पढ़ सकते हैं, ठीक है। बहुत ईजी कर दिया अब तो, यहाँ पे सीधे सीधे समझ में आते हैं, साधारण लैंग्वेज में, लो की लैंग्वेज नहीं पढ़नी है आपको, इसलिए ये नोट्स का फायदा है आपको, ठीक है। नॉमिनेशन हाँ बुक कर सकते हो, आपको Telegram पे लिंक दिया हुआ है, जो नए हैं उनको बता रहा हूँ। तो ये डिस्क्वालिफिकेशन देखो इस पूरे चैप्टर में आपको क्या मिलेगा, मैनेजमेंट की बातें मिलेंगी, इसमें सीईओ की बात मिल गई, इसकी उसकी मीटिंग की बात मिल गई, तो आपको याद करने में आसानी हो गई। अब आपको पता है इस चैप्टर के अंदर ये पढ़ना है, सीईओ की बात, कमेटी की बात, उनके चुनाव की बात, मतलब चुनाव नहीं मतलब वो कमेटी बनने की बात, क्योंकि चुनाव वाला तो आगे आएगा चैप्टर, ठीक है। फिर वो डिस्क्वालिफिकेशन की बात आ जाएगी, तो बहुत आसान हो गया मेरे ख्याल में, अब आपको समझ में आ जाएगा। गवर्नमेंट भी अब अपॉइंट करके भेजेगी, सेक्शन उनतीस में गवर्नमेंट के पास अधिकार है कि वो किसी को अपॉइंट करके भेज दे, ठीक है। अब जो उसके अधिकारी हैं, ये जो अधिकारी जो सरकार भेज रही है उसी को आगे इन्होंने उनतीस ए में बढ़ाया हुआ है, उनकी बात बात आगे कर रहा है। उनतीस बी में अब आप constitution of recruitment board of the cooperative society, सहकारी सोसाइटी के लिए भर्ती बोर्ड का गठन। अब देखिए जो भर्ती बोर्ड जो आपके पेपर ले रहे हैं ना, उनतीस बी में सरकार ने उसका गठन किया हुआ है, जो आपकी भर्ती ले रहा है, तो आपको पता होना चाहिए सेक्शन भर्ती लेने वाला जो बोर्ड है उसके कौन से सेक्शन में, उनतीस बी में उसके पास बनाया हुआ है अधिकार। ऐसे कौन कौन भर्ती ले लेगा, तो उसके लिए अलग से इन्होंने कहा बना दिया आपके उनतीस बी में। याद रखना ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। समिति या उसके सदस्य को हटाना है, समिति के सदस्य को, ये वाले मेंबर को नहीं, समिति के, यहाँ समितियाँ बनी है, यहाँ नॉर्मल मेंबर बने हैं, ध्यान रखना, ठीक है। ये देखो नॉर्मल मेंबर को हटाना है तो सेक्शन सोलह, और अगर समिति के मेंबर को हटाना है तो भैया कौन सा सेक्शन, सेक्शन नंबर ये वाला तीस, ठीक है। अच्छा, अब भारतीय रिजर्व बैंक के नियामक निर्देशों का अनुपालना, ये जो बैंक वाला आ जाएगा ना उससे रिलेटेड है सेक्शन तीस ए, ठीक है। और तीस बी ये भी बैंक वाले फाइनेंशियल मैटर के देखिए उन्हीं से जुड़ा हुआ है, तो इसीलिए देखिए आपको पता चल गया यहाँ पे ये जो हो गया तीस ए किसके लिए, बैंक वाले मैटर के लिए हो गया, तीस बी उसी से रिलेटेड आगे प्रशासनिक मामलों को और बढ़ा दिया इन्होंने। तीस C appointment and administration on completion term of committee, जो कमेटी थी उसकी जो पूरी कब होनी है उससे रिलेटेड बातें हैं, ठीक है। और सेक्शन इकतीस क्या कहता है, जो वो सारे जो रिकॉर्ड्स थे उसको अगर गवर्नमेंट या जिसने भी कब्जाना है, गवर्नमेंट की तरफ से तो रजिस्टर होता है, ठीक है, और बैंकों के मामले में अब आरबीआई को पावर हो गई है, तो उसको कंट्रोल करने के बारे में आपको यहाँ सेक्शन इकतीस में पढ़ने को मिलने वाला है। क्लियर है मेरी बात? तो आप इस चैप्टर में क्या पढ़ रहे हैं, मैनेजमेंट कमेटी की बात पढ़ रहे हैं। मैनेजमेंट कमेटी कब मीटिंग करेगी, सर्वे सर्वा वही है, उसकी मीटिंग की बात हो रखी है, कब होगी, ठीक है, एनुअल मीटिंग कब होगी और स्पेशल मीटिंग कब होगी, ठीक है। सेम कंपनीज में भी ऐसा होता है, अलग अलग इंस्टीट्यूशन में ऐसा ही रखा जाता है सेम प्रोविजन, ठीक है, बस नाम बदल देते हैं कई बार। यहाँ पे बहुत गड़बड़ करी हुई है, वीडियोस में आपको पता चलेगा, डिटेल में मैंने वहां बताया हुआ है इसमें गड़बड़ क्या करी हुई है, ठीक है। अच्छा, अपॉइंटमेंट ऑफ कमेटी, अब जैसे मैंने आपको बताया ना कि भैया इसमें रिमूवल की बात हो रही है कमेटी से मेंबर की, और ऊपर ऊपर वाले सेक्शन में जो सेक्शन सोलह था वहां नॉर्मल मेंबर की, जो कमेटी का मेंबर है, सॉरी जो कोऑपरेटिव सोसाइटी का मेंबर है, कमेटी का नहीं कोऑपरेटिव सोसाइटी का। अब आप कंफ्यूज नहीं होंगे, कोऑपरेटिव सोसाइटी अलग सिस्टम है, कमेटी अलग सिस्टम है, ये जब आप पढ़ेंगे तब आपको ध्यान देना यहाँ पे, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कहाँ कहाँ समझने की जरूरत है, ठीक है। तो चैप्टर चार में कितने सेक्शन है, सेक्शन नंबर चौबीस से लेके सेक्शन नंबर इकतीस तक आपको यहाँ पढ़ने को मिलता है, ठीक है। चलिए अब इसके रूल्स, पिछले चैप्टर में मैं आपको ये रूल पे थोड़ा सा गो थ्रू करवाना भूल गया था, तो जैसे ये सेक्शन कर लिया आपने, अब इसके बाद क्या करना है आपको, इसके रूल करना है इससे संबंधित। पिछले चैप्टर में सेक्शन नंबर तेईस तक किया था अपनों ने, एक मिनट वापस से चलते हैं अपने, देखो कंफ्यूज नहीं होना है बिल्कुल भी। चैप्टर नंबर तेईस तक किया था अपनों ने, सेक्शन नंबर तेईस तक किया था पिछले चैप्टर में, पर रूल नंबर सत्ताईस तक था वो चैप्टर, रूल नंबर सत्ताईस तक था, क्योंकि अट्ठाईस नंबर रूल से कहां हो गया, चैप्टर नंबर चार शुरू हो गया। सेक्शन चौबीस रूल अट्ठाईस, ये पता होना चाहिए, ठीक है। अच्छा, रूल नंबर अट्ठाईस से आपकी अब दुकानदारी शुरू हो गई।
रूल कितने हैं? 112, 112 रूल होने चाहिए ना। और सेक्शन कितने हैं? 127, याद रखना। तो आपको चैप्टर वाइज ये भी पता होना चाहिए। तो सर एक टेबल आगे और बना देते तो उसमें ब-, फिर वो बनता नहीं था, मैटर नहीं आ रहा था, ठीक है। हाँ, नंबर जरूर लिख सकता था बट उससे कंफ्यूजन हो जाता बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो इसीलिए रूल आपको याद रखना है, रूल नंबर 28 से लेकर आगे तक हम कहाँ पढ़ेंगे। अब रूल 28, अब देखिए प्रथम साधारण बैठक, अब इसमें थोड़ा और एक्सप्लेन किया। वहां हमने साधारण बैठक की बात करी थी, वार्षिक साधारण बैठक। यहाँ इन्होंने कहा प्रथम साधारण के लिए अलग रूल आ गया। देखो अब इसका क्वेश्चन अलग बनेगा, ध्यान देना प्रथम बैठक के बारे में, ठीक है, और उसके बाद वाली बात बैठकों के बारे में अलग बनेगा। प्रतिनिधि साधारण निकाय का गठन, ठीक है, साधारण बैठक ये अलग हो गया, देख लो अब ये, अब देखो इतने सारे रूल हैं पर एक ही सेक्शन से जुड़े हुए हैं, ठीक है। वार्षिक और विशेष साधारण बैठक बुलाने की शक्ति, अब देखो सेक्शन एक था पर उसके रूल्स कितनी जगह जाके बैठे। अब समिति की नियुक्ति, अब समिति की नियुक्ति के रूल सेक्शन में अलग बात लिखी हो, मतलब वहां उसका बात बढ़ाई कहां हुई है, रोल नंबर 32 में। अब प्रतिनिधि जो बनाना है वहां पर, उसके लिए निर्हरता, यानी कि वो कौन बनेगा कौन नहीं बनेगा, उस तरह की बातें, ठीक है। अब समिति की बात हो रखी है तो आपको पता होना चाहिए ये समिति सिर्फ यहीं पे समितियां बन रहे हैं, समितियों को हटाए जाने वाली प्रक्रिया यहाँ पे आ गई। समिति की बैठक का नोटिस, समिति बैठ रही है यहाँ पे, मैनेजमेंट नहीं बैठ रहा, उसकी समिति जो मैंने आपको बताई कि जैसे टप्पू सेना की अलग समिति बना दी उन्होंने, कमेटी बना दी, उसके डॉक्यूमेंट्स, ठीक है। तो ये सारे के, अच्छा ये भर्ती बोर्ड, भर्ती बोर्ड कब बन सकता है, संविदा अगर आप भेज रहे हो तो ये रूल्स देखिए सारा, ये बैलेंस शीट के बारे में बात हो रही है। जब उन्होंने कहा ना कि भैया वो डॉक्यूमेंट कब जा सकता है, तो डॉक्यूमेंट वाले रूल आने शुरू हो गए उससे संबंधित। अब आपको समझ में आ गया, सेक्शन नंबर 31 से जुड़ी बातें यहाँ पे आनी शुरू हो जाएंगी मान लो, ठीक है। सेक्शन नंबर 31 ही है ना, मैं तो नहीं भूल रहा, क्योंकि भैया मैंने अब बहुत समय बाद ये देखो सेक्शन नंबर 31, तो इससे संबंधित रूल आ गए। अब कितने सारे रूल आ रहे हैं, बैलेंस शीट वाले सारे रूल इससे जुड़े हुए हैं, ठीक है। रूल नंबर 41 भी हो गया बैलेंस शीट से जुड़ा हुआ, अच्छा रूल नंबर 42 भी हो गया, तो रूल नंबर 42 तक आ गए। अब देखो अपने चैप्टर में रूल नंबर 42 तक अब आ गए, सेक्शन 31 रूल नंबर 42, ठीक है। पर सर आगे जाके ये तो आगे बढ़ रहा है, तो आगे जाके रूल कम हो जाएंगे, सेक्शन ज्यादा होंगे, बिल्कुल आगे जाके क्या है सेक्शन ज्यादा हो जाएंगे, उनसे संबंधित रूल होंगे नहीं, तो ये भी चीज आपको यहाँ समझने वाली मिल गई है। तो ये चैप्टर इंपॉर्टेंट है। यहाँ अगला चैप्टर आएगा हमारा इलेक्शन वाला, अगला चैप्टर क्या आएगा, इलेक्शन वाला, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ इसके लिए जो भी क्वेश्चंस हैं, आप देखिए कितने क्वेश्चंस आप लोगों के लिए हैं, कौन से चैप्टर में। चैप्टर 1 में मैंने आपके लिए 41 क्वेश्चंस दिए हैं, चैप्टर 2 में मैंने आपके लिए 90 क्वेश्चंस हमारे पोर्टल में दिए हुए हैं, 90 क्वेश्चंस दोनों लैंग्वेज में। चैप्टर 3 में 83 क्वेश्चन और चैप्टर 4 में 118 क्वेश्चन है। चैप्टर इंपॉर्टेंट है, इनको करके जाइएगा, ठीक है। और, अ, उम्मीद करता हूँ बढ़िया से करेंगे। जब आप क्लास पढ़ चुके होंगे, जब आप बुक पढ़ चुके होंगे, जब आप एमसीक्यू कर चुके होंगे, कुछ नहीं बचेगा। और मुझे लगता है 10 दिन के अंदर आप एक्ट को बढ़िया से कर सकते हैं, मतलब चार चार पाँच पाँच घंटे की बात कर रहा हूँ मैं आपको, तो आप बढ़िया से इसकी तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। कहीं कोई प्रॉब्लम वाली बात मुझे लगती नहीं है, ठीक है। तो चलिए जिसको नहीं मालूम बुक्स, ये राजफेड की वैकेंसी आई उसके लिए बुक है, ये अकाउंटिंग की बुक कोऑपरेटिव के लिए अलग से बनाई है हमने, ये cooperative act की बुक है और कोऑपरेटिव के एमसीक्यू की बुक भी हमने अलग से बनाई है। आपको पता ही होगा सेक्शंस को पढ़ाने का तरीका क्लासरूम में रूल के साथ में हम लोगों ने ऐसे फॉलो किया हुआ है बढ़िया तरीके से, ताकि आपको समझ में आ जाए। जैसे बुक्स में वैसे हमने वहाँ बनाया हुआ है, ठीक है। चलिए, और जिसको एक्ट पढ़ना है, जिसको पूरा कोर्स पढ़ना है, जिसको सिर्फ अकाउंटिंग और एक्ट पढ़ना है, उसके लिए ऑप्शन है, टेस्ट सीरीज के लिए ऑप्शन है, ठीक है। बुक सेट, तीन बुक सेट 999 में ऑफर कर रहे हैं। हालांकि अगर हमारा कोई ऑफर चल रहा हो तो आप उसको ज़रूर से चेक कीजिएगा। तो इस चैप्टर में इतना ही। तो चैप्टर नंबर एक आपके लिए प्रीलिमिनरी था, चैप्टर नंबर दो आपके लिए, चैप्टर नंबर दो निर्गमन से संबंधित था। चैप्टर नंबर जो कि चौदह नंबर सेक्शन से तीन से चौदह नंबर सेक्शन तक गया था। चैप्टर नंबर तीन आपका मेंबर से संबंधित था, ठीक है। चैप्टर नंबर चार आपका कमेटी, सॉरी इससे मैनेजमेंट से संबंधित है, ठीक है। अब हम चैप्टर नंबर पांच इलेक्शन की तरफ बढ़ रहे हैं, जो कि सेक्शन नंबर आपका बत्तीस से शुरू होने वाला है। याद रखना ये चीज़ है, ठीक है। मैं भी आपके साथ याद कर रहा हूँ क्योंकि डेढ़ साल पहले बैच रिकॉर्ड किया था, फिर हमने बुक बनाई, तो अब ये वापस एक बार रिकॉल हो रहा है, ठीक है। इसलिए मैं कह रहा हूँ तीन बार चीज़ों को जरूर से पढ़िएगा ताकि वो याद रहे बढ़िया से। इस वीडियो में इतना ही। Take care, bye bye.